So hello everyone, I am Rajat and I am studying in class 12. So friends, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी का result आए हुए नियरली एक हफता हो चुका है. तो I know आप सभी का जैसा भी result आया हो, आपके expectations के साब से आयो ना आयो बहुत कम percentage बनी हो. जो भी आपका result रहा है, आप उसे satisfied होगे. अगर satisfied नहीं हो, parents के ताने सुनने को मिल रहे हैं, related अलग ताने मार रहे हैं, किसी एक दोस्त की बहुत ज्यादा अच्छी percentage आ गई, आप की उतनी percentage नहीं आ पाई, तो आप regret कर रहे हो. So friends, देखो, ये वीडियो में आप सभी के जितने भी doubts हैं, जैसी कि क्या class 10 की percentage है, वो matter करती है, क्या मुझे इसके बार में इतना सोचना चाहिए, क्या मुझे demotivate होना चाहिए, तो उसके रिगारी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ. So friends, देखो, सबसे पहले, जो आपकी class 10 की percentage होती है, वो आपको आगे आपके जो career journey होगी, उस पे कोई भी effect नहीं डालने वाली है, ठीक है? ये nearly एक document हो सकता है, कि आपकी class 10 की mark sheet है, वो आपके career पे कोई इतना खास impact नहीं डालने वाली, तो आपको इसके बार में ज्यादा स सोचने की ज़रत नहीं है, अगर आपकी percentage इतनी अच्छी नहीं बनी, on the other hand, अगर आपकी expectation थी कि नहीं मैं रितरी महनत करी पूरे सार, मुझे अच्छे percentage चाहिए थी, लेकिन ऐसी percentage मेरी नहीं आई, तो friends, देखो, अभी आपका जो पूरा academic journey of finish नहीं हुई है, अभी आप 11th करोगे, 12th के board exam दोगे, तो उसमें अपना best देना, जो आपके relatives के ताने है, जो parents कह रहें किया, उसके देखो, कितनी अच्छी percentage आई, आपके दोस्ती, कितनी अच्छी percentage आई, तुम्हारी नहीं आई, तुम्हारी नहीं आई, प्हेन दो, तो जितने भी आपको ताने सुनने को मिले हों गया, मिल रहे हैं, तो उनके बारे में ज्यादा नहीं सोचना है, परस्नली नहीं लेना, तो friends देखो, ये class 10% आपके आगे का जो future है, वो decide बिलकुल भी नहीं करती है, ये एक stepping stone था, जो आपने complete कर लिया, ये जो part था life का, ये complete हो गया है, तो 11th class में proof कर दो कि ये इतनी difficult class होने के बावजूद आपने इतनी अच्छी percentage score करी, take it as a challenge तो अभी आपको class 10th के जो exam हो गए, या फिर class 12 वाले exam हो गए, उनके बारे में नहीं सोचना है, focus on your current class, अब या आप class 11th में हो, या फिर आपकी ने class 12 के exam दे दे दे, आप college में जाने वाले हो, so focus on that, बार-बार उसी बात को सोच के, demotivate नहीं होना है, because it's just a paper, या आपकी life को decide नहीं करता है, ठीक है, so I hope ये वीडियो आपको थोड़ा बहुत helpful लगा होगा, so that's all for this video, thank you so much.